LOK SABHA CHUNAV को लेकर अब सभी राजनीतिक दल कमर कसने लगे हैं। इसको लेकर जहां भाजपा बूथ स्तर पर अपने कार्यकर्ताओं को तैयार कर रही है, वहीं अब कांग्रेस ने भी इसको लेकर युवाओं और महिलाओं को जोड़ने का अभियान शुरू कर दिया है, ताकि कांग्रेस अपनी पार्टी में महिलाओं और युवाओं की भागीदारी सुनिश्चित कर सके और उन्हें लोकसभा और विधानसभा चुनाव के लिए भी तैयार कर सके। सोलन में वीरवार को कांग्रेस जिला अध्यक्ष शिव कुमार ने कहा कि लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए चौबीस से छब्बीस फरवरी तक रायपुर छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का महाधिवेशन हुआ है, जिसमें ये निकल कर आया है कि कैसे कांग्रेस को मजबूत किया जाए। इसके लिए कांग्रेस हाईकमान ने कार्यकर्ताओं से सुझाव भी मांगे हैं। जिलाध्यक्ष ने कहा कि अब एक अभियान के तहत कांग्रेस पार्टी हर प्रदेश, हर जिले में युवाओं और महिलाओं को जोड़ने के कार्य करने जा रही है। युवाओं और महिलाओं को आगे लाकर कांग्रेस पार्टी को मजबूत किया जाए ताकि घर घर तक कांग्रेस की विचारधारा पहुंच सके। शिव कुमार ने कहा कि लोकसभा चुनाव आने वाले हैं और प्रदेश में कांग्रेस पूरी तरह मजबूत है। उन्होंने कहा कि बूथ स्तर पर कांग्रेस ने अपने कार्यकर्ताओं से फीडबैक लेनी शुरू कर दी है और इसको लेकर समय समय पर अभियान भी चलाए जा रहे हैं। इसी के साथ उन्होंने कहा कि कांग्रेस इस बार लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करते हुए चारों सीटों पर कब्जा करने वाली है।
हमारे अध्यक्ष, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने जिस प्रकार से महिलाओं के लिए और युवाओं के लिए एक कार्यक्रम लेकर आए, मैं समझता हूँ ऐसा कार्यक्रम जो है वो युवाओं के लिए और महिलाओं के लिए जिस भविष्य जो देश का है उसके लिए कार्यक्रम दिया गया।
आने वाले इलेक्शन
घोषणा इस प्रकार की की गई कि हमारे जो युवा हैं, पचास वर्ष से नीचे के जो व्यक्ति हैं, उनको संगठन में आगे लाया जाएगा। हमारी जो महिलाएं हैं, जो महिलाएं हैं, उनकी भागीदारी जो पचास परसेंट निश्चित रूप से की जाएगी और आने वाले भविष्य में जो है युवाओं को और महिलाओं को जो है वो विधानसभा और लोकसभा चुनाव में भी प्रायोरिटी पे टिकट दिए जाएंगे। मैं समझता हूँ देश के भविष्य के लिए एक बहुत बड़ा संदेश है।
जिला में क्या अभियान अभियान छेड़ने वाले हैं?
हमारा युवा वर्ग जिसका जिसका भविष्य है, उनके लिए एक बहुत बड़ा कार्यक्रम राहुल गांधी जी लाए, इसके लिए हम उनका तहे दिल से आभार करते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे जी हमारे नेता, उनका भी हम आभार व्यक्त करते हैं। तो एक ऐसा संदेश गया और हिमाचल से जो परिवर्तन की एक लहर चली है, ये पूरे हिंदुस्तान में, पूरे भारतवर्ष में चलेगी और दो हज़ार चौबीस के चुनाव में जो है वो निश्चित रूप से मोदी जी की रवानगी, मोदी जी की विदाई तय है।
इस अधिवेशन के आधार पर क्या रणनीति बनाई जा रही है?
जिला में क्या तय करना
जी,
इस अधिवेशन के आधार पर क्या रणनीति बनाई जा रही है?
जो कार्यक्रम दिया गया है आपको उसमें।
आने वाले समय में हमारा यहाँ युवाओं को और महिलाओं को आगे लाने का एक कार्यक्रम रहेगा। जो हमारी जो जिला कांग्रेस कमेटी की कार्यकारिणी बनेगी उसमें भी हम महिलाओं को और युवाओं को जो पचास वर्ष से नीचे के उनकी भागीदारी निश्चित रूप से पदाधिकारी के रूप में करेंगे और आने वाले भविष्य में टिकट के लिए जो कांग्रेस का टिकट होगा उसके लिए इन लोगों को तैयार किया जाएगा कि आने वाले टाइम में भविष्य जो है युवाओं का वो जो है पूर्ण रूप से देश के लिए काम आए।
News desk, N1Live.